जय माता दी राम राम अदाव सस्रेकाल केमचो घणी गंबा पूनी आता मेरे को बोलने जय माता दी क्यासे हैं आप सभी बताईएगा मुझे जरूर और उमीद करते हैं हम बहुत अच्छे होंगे भगवान की कृपा से जहां कहीं भी होंगे तो अभी हम बना रहे हैं दनिया लाई थी मैं क्योंकि धनिया तो बहुत सारा है आप लोगों को पता है हमारे खेतों में तो दो प्याज मैंने आप चील ले थी लेकिन मैं दो नहीं डालूँगी मैं सिर्फ एक ही डालूँगी ये प्याज बड़े बड़े हैं तो यह देखिए और यह हो गए धनिय प्याज का परांठा बहुत बहुत ज्यादा टेस्टी होता है सची में मैंने हनी को बोला कि तुम लगा दो अटा और लेट भी हो रहा था तो यहां पर मैंने प्याज भी कट कर लिए बारीक बारीक इससे भी बारीक अगर कट हो जाए तो तो बहुत अची बात है और यह द प्रांठा पर बेहर टेस्टी और अजवाइन भी इसमें मिला देनी और जो हेल्थ के लिए भी अच्छ होता है और थोड़ा से मैं इसमें गर्मसाला डाल दिया तो अच्छलिए अब इसको मिक्स कर लेते हैं इसको नमक डालने के बाद फटा फटा से बिनाना पड़ता है यहां पर यह मैंने बना दिये पेड़े हम बोलते हैं इसको अपनी भासा में पेड़े और यह देखो आज मैं डबल बॉला प्रांठा नहीं बना रही हूं वस इसी तरह से आरी थोड़ा सा बड़ी कर देनी है और इसमें हमने इसको मिक्स कर देना है और भाई हारा कुछ भ लगाओ ना लगाओ वह हमारी मर्जी है घी लगा दो कुछ भी जो भी है सुखा बना दो लेकिन होते बहुत टेस्टी हैं तो यह देखिए इस तरह से पता यह फट गया वाल पेपर अब नहीं कीचन में वाल पेपर नहीं लगाएंगे वहां पर हम टाइल ले लगाएंगे सिर्फ रसोई में और किसने हां भासकर ने बोला था कि देदी कमरों का बताना कि इस तरह से बन रहे हैं तो भासकर अभी जो क्या है ना कि अभी ढंक से मसले वहां पर स्याट्रिंग चड़िये ना पता नहीं लगेगा तो मैं बताऊंगी बाद में और देखिए यह लगा रही हूं थोड़ा थोड़ा तो नहीं यह तो कुछ ज्यादा ही हो गया बोलने को हम थोड़ा थोड़ा बोलते हैं कि थोड़ा थोड़ा है थोड़ा थोड़ा कहा है तो तहा लगया मतलब अच्छी तरह से यह देखो यह देखो कितना प्यारा लग रहा है और खाने म बच्पन देखने में बढ़ा हो गया है मेरा हन्य लेकिन छोटा है अभी वैसे उमर में तो यह देखिए यह देखिए बन गया न बहुत अच्छा प्रांथा अब देख सकते हैं कितना अच्छा बनाए बनाए बनाएगा और ज़ूर मिल को बताएगा कि कैसे बने और कैसे बनाने में पांच मिनट में तयार हो जाता यह प्रांठा बनके बस आटा लगा होना चाहिए थोछ दिर पहले आटा लगा देते तो काफी नर्म नर्म बनते हैं जो जोगे लिए वने विदावट उससे लिए था तेल से मरजी का यह कभी कुछ खाता है कभी कुछ नहीं खा बनाता है तो यह हलात है इसके यह मैंने आप दूसरा भी लगा दिया था कितने बनाया थे चार पांच परांठे बनाया थे मैंने और यह देखिए तो चलिए भी जोगो को खिलाते हैं खाएगा की नहीं खाएगा कर दो चलिए ठाएगा कर दो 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 कर इसलिए भी खालेते हैं परांथा वह भी बाहर बैठके बढ़ा मुझाता है बाहर खाना खाने का मातमा खराब है सामने पहरी हैं तो यह है मेरी चाय और परांथा दिखा देख्यों उठाके अच्छे वाला और इसकी जो स्टॉफिंग मतलब अंदर ना हो बहुत अच्छी य कि यह थोड़ा से साइड में विशाय जल गया है कि अच्छी तोड़ तोड़ के क्या दिखा रही है बूल इतना परांथे की हालत भी आलत कर देगी तो शरी यह आप से बात भी करते हैं कुछ और यह भी खालेते हैं आप भी आजेए हलांकि दिन को नहीं होता परांथा पर यह अन्नी ने जीद करी और जो जो के लिए यह नी खा रहा था कुछ नी तो आजाए यह अच्छा बनता है ना जो धनीएगा जोड़ पट दो मिल भी लगते इसका मसाला त्यार करने में इसका पेश्ट त्यार करने में तो यह नास्ता है तो यह हम कभी भी खालेते हैं नास्ता है सनी कि सुभाई खाना जब मन किया ना तब खालेते हैं बहुत कम खाती हूं मैं तो मतलब बहुत कम जिसको बोलते हूं यह के हनी ज्यादा खाता है तब तो वो ज्यस्मोटा पजासा आ रहा है इसको तो यही वज करने थी कि जिन्होंने नोटिफिकेशन वैल को नहीं किया है वो कर लें काफी लोग बोल रहे हैं कि हमें नोटिफिकेशन नहीं आता तो यही बज़ा है सबस्क्राइब भी कर लिया होगा तो आपको नोटिफिकेशन नहीं आएगा ठीक है वह आप लोग बूलेंगे किस टाम खाओंगी और यहां बैठके मज़ा ही कुछ और है यह अलगी है जो ने खाया नहीं बहुत कम खाया इसना है तो अब वीडियो का यहीं पर एंड कर रहे हैं और दो ते हैं किसी और अच्छी सी रेसिपी के साथ अभी वाला चैनल रेसिपी का ही बन गया है और उसके बाद जो तीसरा चैनल ने उस पर हम ना कुछ ना कुछ बताते रहते हैं कोई ना कोई स्टोरी कोई ना कोई चीज बताते रहते हैं ठीक है तो मैं ठीक हूँ आप लोग बोलते हैं कि आपका चिहरा उतरा हुआ है तो मैं ठीक हूँ ऐसा कुछ नहीं है वो कहते ना से तकलीफ होती है दुख भी होते हैं लेकिन यहां पर बता कि क्या होगा तो मस्वई है ना समाधान करना है मुस्कुराते रहना है हंसते रहना है जिन्दगी सायद इसी का नाम है जैमाता दी तो चलिए अब भी कुछ लोगों के नाम ले लेती हूं मैं वीडियो तो हो गया यह वीडियो भी एक दिन का शूट कर रहा हूँ था रात को कुछ प्रावलम होगी थी हमारी गाय बिमार होगी थी तो आज मैंने कुछ भी शूट ने किया यह एक दिन शूट कर रहा था तो कुछ लोगों के नाम लेना चाहूंगी मैं यहां पर नरेंदर कॉर आप बोलते बेरी इनोसेंट लव यू ओल थैंक यू सो मच दी और एक हरप्रीत हरप्रीत जी हैं हेलो मच जी आंप फॉम एसे लिव अंडर नियू यू यॉर्क और मैं आपके व्लोग हमेशा देखती हूं और मेरा नाम लीजिएग अगली बार थैंक यू सो मच हरप्रीत जी और यह कंचन और गुपाल को ही निता उमंग नंदलाल चंदेल मधू यू और ग्रेट बट धनिया बहुत धनिया ज़राती है आप यू और ग्रेट सुपर फैमिली ब्लोग्स सुख ठाकुर और यह के हमारे राहुल नेगी भाई बहुत अच्छे कमेट करते हैं और बहुत स्पोर करते हैं हमें थैंक्यू सो मच राहुल नेगी अर्यानवी खतरी ब्लोग्स चेतना रावरी सेमे सिर्मौरी ब्लोगर पूनम कवीता पुश्पा पटेल जी हैं इन्होंने मुझे काफी सारी वो बताई हैं वीडियो दी हैं मेल पे कि इन्हें देखिए कितने फिकर करते हैं आप लोग मेरी बहुत बहुत धन्यवाद आपका दिल से शुक्रिया दिदी पुश्पा पटेल मैंने आपके वो वीडियो देख लिये हैं आगे है मिस्टर मिसिस मोनिका जै माता दिदी डिदू बहुत अच्छा बना है और बानी दिदी का रामत मैंने ले लिया है पहले क किरन भगत नीना शर्मा रजनी ममता धिंगरादी और उसके बाद एकिंग वर्ड परमजीत सिंग जोती ठाकुर और रफिक भाई जस्वीर कौर नैच्रल हेल्थ केर अमरित नवजोत सुनीता गोपाल सिंग सर्मा रंजोत सिंग सिंधाद आशा रानी दिदी हैं और मिल हैं और मिला दिदी हैं दिल्ली से और प्रवीन दिदी हैं दिल्ली से यह भी संगीता रगुबंसी हैं संगीता बेद पाठक हैं सौरम शर्मा हैं जस्प्रीद शिखा वंश्री धावले वंश्री धावले नीलम धहियादी हैं बहुत दिनों से जुड़े हैं बहुत अच्छी क पुलादे जाए माता दे सिस्टर वे नाइस डासीपी सरोज थाप पारेड़ तो आपने अच्छा बनाया लेकिन अफ धनिया जी रभ बहुट आलते हो अजी ये तो है रादिका रोहित कुमार और वीना रोहित कुमार फिर से मीनु सें दीदी दिल्ली से किरन कोशल दिदी है और मिसिस राज अरोड़ा दिल्ली से ठैंक यू दिदी बहुत अच्छे बहुत दिनों से जुड़े हैं आप भी मेरे साथ ममतविस्त दिदी का नाम ने लिया है त्रिशुला रिवेदी और बुरे हैं त्रिशुला बुरे हैं कि आपके प्यारों में दर्दे सुबह सुबह ये दिदी वीडियो देखा बहुत बुरा लगा कोई बात दिदी चलता है जिंदगी में ये सब अंजु ठाकुर हैं बॉबी दामन नेलम चत्रुवेदी आंटी हैं और नेलम है कामारी महां से कांगरा से बच्ची वह हमेशा करती हैं कमेंट चेतपाल हैं सेलजा हैं रुस्तम हैं मधुरोट और मा हैं निशी शर्मा आंटी हैं ये काफी दिनों बाद आई हैं एक कुछ इनके प्रॉब्लम होगे थी मैंने कमेंट पड़ा था पिछले कुछ दिनों में तो ये अब कैसे हैं निशी आंटी बताना आप मुझे इंडियन ब्लॉगर मंजु शर्मा है इनका चैनल है निता कुमारी है और मिस्टर रजनिस कुंडल सुमन रावत उत्तर शर्मा संतोष गर्ग रॉन कबालियां दिदी हैं मुक्ता जी हैं बहुत अच्छी कमेंट करती हैं मुक्ता जी हमेश आती हैं देविंदर कौरहर सिंग ममतार सुनिता देवी संजय वर्मा भाई हैं एमा जी हैं दीपी का शर्मा हैं कंचन अंजु निराला इसकी गर में यह तो बहुत शुरू से जूड़ी है इसको एक दिर साल हो गया यह भी इसकी गर में कुछ प्राब्लम थी यह भी बिमार हो गी थी बिपी इसका आई हो गया था अब ठीक है कल परसो से फिर से आ रही है दुबारा से दिक्षू है रमेश है प्रतिवाब बसंत अनीता कवीता रानी उर्मिला जोशी दिदी दिल्ली से इमाचली ब्राग प्रगती हैं रिधिमा हैं सूरज हैं संजय सुलंकी भाई हैं सरीजा ठाकूर हैं बंदु वर्मा तो चलो आज इतना ही जट जाट दीती हैं बहुत सारे लोग हैं मेरे ख्याल में सुनीता संध्यार हैं काफी लोग हैं मैंने रिपीट भी कर दिये इन नाम में से बहुत से नाम तो चलो आज के लिए वस इतना ही फिर से मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो म मुस्कुराते रहे और अपनों के साथ खुशिया मनाते रहे जितने दिन है ना अच्छे से जी लो और प्यार से रह लो खुशियों के साथ जो मन करता है खालो पहलो वाकी कल का क्या पता है जैसा दौर चला है उसे हिसाब से तो बहुत अलगता है अब तो जय माता दी अपना ध्यान रखेगा सभी लोग राम राम